हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे शानदार कंपनी के बारे में जो Green Hydrogen के फील्ड में बहुत ही बड़े लेवल पर दोस्तों ये काम कर रही है, खास कर कर जो कमर्शियल व्हीकल्स होते हैं उसके अंदर एंड जो सबमरीन होते हैं या दोस्तों हेवी जो मशीनरीज होते हैं उसके लिए बहुत से ऐसे अलग-अलग सोर्स है जिसके लिए इस कंपनी के प्रोडक्ट Green Hydrogen फील्ड में यूज़ होते हैं। यानी कंपनी के पास दोस्तों इस सेक्टर का बहुत ही यूनिक एडवांटेज है Green Hydrogen का, जिसका फ़ायदा ये कंपनी बहुत बड़े लेवल पर आपको लेते हुए नज़र आएगी। एंड सबसे बड़ी बात क्या है कि जो गवर्नमेंट है, आप सभी ने देखा होगा कि गवर्नमेंट ने बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से फोकस इस सेक्टर पर रखा है Green Hydrogen के ऊपर। तो हम इस कंपनी के बारे में जो डिटेल्स आपके आगे रखेंगे आप उसको देखकर एंड दोस्तों कुछ समय के बाद में यानी कुछ दिनों के अंदर ही मैं आपको डेट भी बताने वाला हूं कि क्वार्टर वन के रिजल्ट भी इस कंपनी के आने वाले हैं, तो आपको काफ़ी इजी होगा डिसीजन लेने के लिए कि कंपनी में आपको क्या करना है। खास तौर पर जो लोग निवेश करना चाहते हैं उनके लिए अभी क्वार्टर वन के रिजल्ट भी देखना काफ़ी ज़रूरी रहेगा। तो दोस्तों हम यहाँ पर पहले थोड़ा कंपनी के बिजनेस को समझ लेते हैं। कंपनी के पास स्टोरेज से रिलेटेड, ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड है। देखिए दोस्तों, ऐसा तो नहीं है कि Green Hydrogen को किसी अलग से डिब्बे में रखा जाए, ऐसा नहीं है। उसके लिए पर्टिकुलर एक स्पेशल क्वालिटी का जो टैंक होता है वो बनाना पड़ता है। स्टोरेज की बात रहने दो या एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर ट्रांसपोर्ट करना हो उसके लिए स्टोरेज टैंक लग सकते हैं और उसको बनाने का काम ये कंपनी करती है। एंड नेक्स्ट अगर हम यूज़ के बारे में बात करें कंपनी के पास के बिजनेस का, जो भी ये कंपनी बनाती है उसके अंदर आप देख सकते हो कि hydrogen fuel cell system for the automobiles and heavy vehicles के लिए, यानी जो हम देख रहे हैं सुन रहे हैं कि कमर्शियल व्हीकल चलेंगे या बस चलेंगे Green Hydrogen पर, उसमें जो दोस्तों टैंक वगैरह लगेंगे या जो भी यहाँ पर फ्यूल सिस्टम लगेगा उसको बनाने का काम ये कंपनी करती है। एंड आप ये भी देख सकते हो कि ये मरीन एंड दोस्तों यहाँ पर मटेरियल हैंडलिंग जो फ्यूल सेल सिस्टम रहते हैं उनके लिए भी कंपनी काम करती है। एंड वेरियस यहाँ पर प्रोडक्ट देख सकते हैं, स्टोरेज टैंक है, ट्रांसपोर्ट टैंक है इनके पास, एल I N shield यहाँ पर ट्रांसपोर्टेबल टैंक्स है, मल्टीपल कोर यहाँ पर इनके पास ट्रांसपोर्ट लाइन देखने को मिलेंगे। बहुत सी चीज़ें हैं जिसका फ़ायदा ये कंपनी आपको भर भर कर लेते हुए नज़र आएगी। ऐसा नहीं कि सिर्फ Green Hydrogen का ही बिजनेस है कंपनी के पास दोस्तों, कंपनी वेरियस टाइप के यहाँ पर सेक्टर में भी काम करती है।
एंड कंपनी का नाम है आइनॉक्स इंडिया लिमिटेड। इसका शेयर दोस्तों तेरह सौ अठारह रुपये पर ट्रेड कर रहा है। इसके रिजल्ट कब आने वाले वो भी मैं आपको बताऊंगा, बट इसके रिटर्न देखिए, कंपनी को मार्केट में आकर बहुत ज़्यादा समय नहीं हुआ है, काफ़ी कम समय में दोस्तों यहाँ पर इसने अच्छे खासे रिटर्न कमा कर दिए 44% के। बहुत कुछ इसमें होना बाकी है और मैं आपको अभी और भी डिटेल कंपनी के बारे में बताना स्टार्ट करता हूँ। खास कर कर अगर आप कंपनी के जो स्टार्टिंग की बात करेंगे तो 1976 से कंपनी काम कर रही है। खास जो सॉल्यूशन इनके पास है वो engineering, manufacturing, installation of equipment system for the यहाँ पर खास कर कर जो गैस वगैरह इक्विपमेंट से रिलेटेड पर्टिकुलरली आप इसके फील्ड से रिलेटेड देखना चाहे तो गैस इंडस्ट्री जो है वो, एल एन जी इंडस्ट्री जो है दोस्तों वो, एंड आपको बहुत से यहाँ पर ग्रोथेबल सेक्टर के कंपनीज इनके क्लाइंट नजर आएंगे। और एक सबसे बड़ी बात, ये जो लोग वक्त निकाल कर पूरे डिटेल देखते हैं ना, उनको फ़ायदा मिलता है कि इंडिया में first, first in India, it is the first Indian company to manufacture a trial mounted green hydrogen, green hydrogen transport tank. ये जो ट्रांसपोर्ट टैंक है, जैसे कि कोई भी व्हीकल बनेगा तो जैसे पेट्रोल और डीजल की जो टंकी होती है ना, वैसे ही ये कंपनी टंकी बनाती है, ऐसा समझ लीजिए। Which was design jointly with ISRO. ISRO जैसे यहाँ पर कंपनी के साथ कनेक्टिविटी बनाकर अगर ये कंपनी बढ़ती हो आगे तो इसका मतलब आप समझ लीजिए कि इसके पास वेटेज क्या है। इंटरनेशनल प्रेजेंस भी बहुत अच्छा है इसका, यूनाइटेड स्टेट्स, सऊदी अरेबिया, सभी देशों में बिजनेस फैला हुआ है एंड कस्टमर भी बहुत अच्छे दोस्तों। एंड इसके यूज़र इंडस्ट्रीज आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, industrial gas, liquefied natural gas, green hydrogen, energy, steel, medicals and health care, chemicals, fertiliser, aviation, aerospace, pharmaceutical, construction. And इनके क्लाइंट आप देख सकते हैं, ISRO कंपनी इनका क्लाइंट है। आप सभी को दोस्तों ऐसे बड़े से बड़े कंपनीज क्लाइंट आपको नज़र आ जाएंगे। तो कंपनी अच्छी है, इसके अंदर तो कोई डाउट नहीं है। और सबसे बढ़िया बात क्या है कि ये कंपनी अभी यहाँ पर 11,938 करोड़ के मार्केट कैप वाली है। इसका पी रेशो दोस्तों उतना सस्ता नहीं और उतना महंगा भी नहीं है। इसका रिटर्न ऑन इक्विटी और return on capital employed both things are at supreme level नजर आते हैं। एंड इसके प्रमोटर के होल्डिंग में कोई बदलाव नहीं है, बहुत अच्छे से वो होल्ड कर कर चल रहे हैं। और आप खास कर कर देखेंगे तो इसमें थोड़ा थोड़ा स्टेक डीआईएस और एफआईएस ने बढ़ा लिया है और अभी उनके पास छः छः परसेंट का स्टेक है और पब्लिक ने थोड़ा यहाँ पर वन परसेंट के करीब का स्टेक कम किया है, यह आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों अगर आइनॉक्स इंडिया के रिजल्ट से रिलेटेड डिस्कस करें तो आइनॉक्स इंडिया जो कंपनी है इसके रिजल्ट आपको जल्दी यानी कि आने वाले 9 अगस्त जो है 9 अगस्त को आपको देखने को मिलेंगे। और वैसे भी इस कंपनी का लॉन्ग टर्म का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। आप यहाँ पर सेल्स भी देखेंगे तो अच्छी तरीके से ग्रो हो रही है और दोस्तों नेट प्रॉफिट भी देखेंगे तो कंटिन्यू इम्प्रूवमेंट में है। सिर्फ और सिर्फ ऐसे कंपनियों में समय देने के लिए आप तैयार हो तो ही आगे बढ़ना चाहिए। I hope दोस्तों आप सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल रहा होगा और मैं आपको कहूँगा कि इस कंपनी को आप ज़रूर अच्छे से अंडरस्टैंडिंग कीजिए, क्योंकि इसमें और बहुत कुछ होना बाकी है और ये बहुत ही अच्छे लेवल पर मार्केट में वैल्यू ऐड कर सकती है। कंपनी का आईपीओ दिसंबर 2023 में आया, 44% प्रीमियम पर ये लिस्ट हुआ है। अच्छा खासा इस कंपनी में दमखम है, ज़रूर आप इस कंपनी को यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं। Thank you.